हेलो दोस्तों, मैं technical dev आप लोगों के लिए न्यू वीडियो लेके आया हूँ। मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप शोरूम में जाते हैं, washing machine लेते हैं या fridge लेते हैं तो उसमें आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार कौन सा बढ़िया है और कौन सा बेकार है। आप लोगों को वहाँ पे दिखाया जाता है कि हाँ ये फैसिलिटी इसके अंदर ज़्यादा है, ये इसके अंदर ज़्यादा बढ़िया फैसिलिटी है, तो आप कंफ्यूज होते हैं, आपको नहीं मालूम होता है। सो गाइस, आपको मैं बताऊंगा कि कौन सा चीज़ बढ़िया होता है, क्योंकि मैं तो टेक्नीशियन हूँ, मैं तो रोज़ काम करता रहता हूँ, मुझे पता है कि हाँ कौन सा चीज़ अच्छा प्रोडक्ट है, कौन सा बेकार है। सबसे पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर दूँ कि आपसे कोई भी प्रोडक्ट अगर आ रहा है, चाहे washing machine ले लीजिए या फिर fridge ले लीजिए या फिर ए सी ले लीजिए, कॉपर का कोई चीज़ नहीं आ रहा है, सबको एल्युमिनियम में कन्वर्ट कर दिया गया है। एल्युमिनियम को ही कन्वर्ट कर दिया क्योंकि मार्केट में कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, कॉपर आ नहीं रहा है और कॉपर को अगर लगाएंगे तो उसकी जो मार्केट प्राइस है वो बहुत ही ज़्यादा हाई आएगा और ऐसा हो नहीं रहा है क्योंकि कंपटीशन के चक्कर में मार्केट को स्लो रखना है, कंपटीशन को भी झेलना है और आप लोगों को सस्ता प्रोवाइड भी करवाना है। सो गाइस, मैं आपको ये बता दूं कि अगर आप मार्केट में जाते हैं तो एक तो आपको जैसे आप fridge लेते हैं तो आपको वहाँ पे दो fridge बताया जाता है, एक तो इन्वर्टर मॉडल, एक होता है नॉन इन्वर्टर मॉडल, और आप होता है एक सिंगल डोर, एक होता है डबल डोर। आपको मैं बता दूं सिंगल डोर में क्या होता है और डबल डोर में क्या फर्क होता है। सबसे पहले मैं आपको fridge की बात बता दूं कि जैसे आपने कोई fridge लिया, अब fridge में क्या नाम है, सिंगल डोर आपने लिया, सिंगल डोर में आपको पास दो ऑप्शन दिखाया जाता है कि ये इन्वर्टर मॉडल है और ये नॉन इन्वर्टर मॉडल। तो आपको मैं ये बता दूं कि इन्वर्टर मॉडल और नॉन इन्वर्टर मॉडल में क्या फर्क होता है। जो इन्वर्टर मॉडल होता है उसके अंदर एक सर्किट ऐसा बनाया जाता है कि वो ए, पहले ए सी से डी सी में कन्वर्ट करके सप्लाई को, जो कंप्रेसर स्टार्ट होता है उसको कम सप्लाई देता है। इससे क्या होता है कि जो आपकी वोल्ट वो बिल होता है बिजली का वो थोड़ा कम आता है, बस इतना फर्क होता है। और जो सिंगल डोर का जो fridge होता है उसके अंदर क्या होता है कि डायरेक्ट हमें कूलिंग मिलता है, क्योंकि बहुत से लोग बोलते हैं कि पहले शिकायत होती थी कि जैसे आपने कोई चीज़ फ्रीजर के अंदर रख दिया और वो क्या होता था, पानी टपकते टपकते नीचे में जितनी सब्जियां वगैरह हैं उसमें सब मॉइस्चर आ जाता था। और इसी इसी चक्कर में जो हमारा डबल डोर है, डबल डोर में फैसिलिटी ज़्यादा है, उसके अंदर जो ऊपर वाला पोर्शन है सिर्फ वही कूलिंग करेगा, उसी में आइस जमेगा, नीचे कुछ भी नहीं जमेगा। और मैं आपको ये बता दूं कि आप अगर इन्वर्टर मॉडल का जो मेंटेनेंस है बहुत ज़्यादा है और जो नॉन इन्वर्टर मॉडल है उसका जो मेंटेनेंस है वो थोड़ा कम है, क्योंकि इन्वर्टर मॉडल में जो सप्लाई वगैरह लगता है वो बहुत हाई कॉस्टली पड़ता है, जाकि नॉन इन्वर्टर मॉडल जो होता है उसमें कम पड़ता है। और मैं ये बता दूं कि अगर आप इन्वर्टर मॉडल लेते हैं तो ध्यान रखें कि आप जो सप्लाई वगैरह है, मतलब कि वोल्टेज वगैरह हो वो अच्छे से मतलब कि आना चाहिए, क्योंकि जो गांव देहात वाला जो एरिया होता है वहाँ पे नॉन इन्वर्टर जो मॉडल जो fridge होता है वो कामयाब नहीं है, क्योंकि वहाँ पे वोल्टेज का इशू होता है, कभी ज़्यादा कभी कम होता है। और अगर वोल्टेज सप्लाई ज़्यादा आएगा तो क्या होगा कि जो उसका सर्किट है वो ख़त्म हो जाएगा और सर्किट बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है। तो मैं यही बता दूं कि अगर आप गांव जैसे शहर एरिया में रहते हैं और लाइट वहाँ प्रॉपर सही नहीं आता तो आप नॉन इन्वर्टर मॉडल लें। और ये बता दूं कि कौन सा बढ़िया लें। सो गाइस, मैं आपको ये बता दूं कि वहाँ पे आप जो फर्स्ट नंबर पे होता है वो हमारा वर्लपूल का होता है, आप वर्लपूल का बेस्ट ले सकते हैं। उसके सेकंड नंबर पे हमारा होता है एल जी होता है, और जो हमारा थर्ड नंबर पे होता है हमारा सैमसंग हो गया, गोदरेज हो गया।
और सबसे जो बेस्ट नंबर होता है आपका, अगर मीडियम में लेना चाहते हो तो आप एल जी ले सकते हैं। एल जी में जो है मटेरियल है वो सही लगाया जाता है, और जो हमारा वर्लपूल है वर्लपूल में भी सही मटेरियल लगाया जाता है, और इसकी जो मतलब फैसिलिटी वगैरह है सब बढ़िया है, उसके अंदर से हर चीज़ चीज़ हैवी लगाया होता है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा आप एल जी या वर्लपूल को ले, अगर आप आपके अंदर पैसा अच्छा है तो। अगर आप चाहते हैं कि कम बजट का तो आप सैमसंग भी ले सकते हैं, लेकिन सबसे जो लो बजट का होता है वो हमारा वो होता है हमारा गोदरेज का होता है, लो बजट होता है लेकिन उसमें भी फैसिलिटी ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन मटेरियल जब जो ज़्यादा लगा सही लगा रहा है वो सिर्फ एल जी और वर्लपूल लगा रहा है। अब आ जाइए washing machine में। अब washing machine में बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि हम washing machine कौन सी कंपनी, तो सेम कंडीशन इसमें भी है। उसमें भी अब जो है जो मोटर वगैरह आता है सब कुछ एल्युमिनियम में कर दिया गया, सब एल्युमिनियम में आ रहा है। आपको चाहे बेशक बताया जाए कि हाँ ये कॉपर में है, लेकिन वो कॉपर में नहीं होगा, वो एल्युमिनियम होगा। पहले जो मोटर आता था वो कॉपर का होता था, लेकिन अब जो आ रहा है वो एल्युमिनियम आ रहा है। और जो इसकी भी बता दूं कि अगर आप वर्लपूल वगैरह लेते हैं तो उसके अंदर भी चीज़ हैवी आ रहा है, मतलब बेशक एल्युमिनियम आ रहा है लेकिन चीज़ हैवी आ रहा है। और जो हमारा आप मान लो कि जैसे आप एल जी वगैरह लेते हो ये भी बेस्ट है, पर वही थोड़ा सा कंडीशन थी नीचे। अगर आप गोदरेज में अगर कम बजट में लेना है थोड़ा सा उसमें क्या होता है कि गोदरेज की दिखा दिखने में लगता है कि हाँ यार चीज़ बढ़िया है, लेकिन थोड़ा सा जो उसके अंदर मटेरियल लगा होता है थोड़ा सा हल्का लगा लगा होता है, कॉस्टली से थोड़ा कॉस्टली नहीं होता, मतलब मतलब मिनिमम थोड़ा मोटा डिफरेंट रहता है कि उसके मुकाबले एल जी और वर्लपूल के मुकाबले इसमें कम बजट रहता है। सो गाइस मैं आपको यही करूँगा कि ये तो वर्लपूल या एल जी आप ले सकते हैं, लेकिन कॉपर भूल जाइए, कॉपर कुछ नहीं आ रहा है, सब कुछ खत्म कर दिया है, कंपटीशन इतना तगड़ा है। अगर चीज़ बहुत बढ़िया आने लगेगा तो जो कंपनियां हैं वो उनकी सैलरी जब होगा तो वो कहाँ से सैलरी उठाएंगे। अगर एक चीज़ सालों साल तक ख़राब नहीं होगी तो लोग जाएंगे नहीं, ऐसे कंपनी बंद हो जाएगा, कंपनी घाटे में चल जाएगी। तो बस कंपनी ने यही कर रखा है कि बस क्या नाम है, कुछ दिन चले, एक साल दो साल चल जाए और चलने के बाद फिर क्या नाम है कबाड़े में जाए, फिर दूसरा परचेस हो, ऐसे करके सर्कल चल गया है। पहले चीज़ बढ़िया बनाया था लेकिन अब वो बढ़िया नहीं बन रहा है, चाहे वो कोई सी भी कंपनी उठा के ले। बस ये है कि थोड़ा बड़ा कि हाँ कि कौन सी चीज़ ज़्यादा बेस्ट आ रही है। सो गाइस मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।